श्री कृष्ण अवतार के विषय में श्रवण करें। भगवान के अवतार अनंत हैं। अब आप कहेंगे ये तमाम प्रकार के हम अवतारों के नाम सुनते हैं, तो क्या ये जितने भी अवतार हैं इनमें क्या जो शक्तियां हैं वो कम ज्यादा हैं? भगवान के अवतार सब पूर्ण हैं। जितने भी अवतार हैं, जिन जिन कार्यों के लिए अवतार होते हैं तो उस कार्य को संपादन करने के लिए जितनी शक्ति की आवश्यकता होती है उस अवतार में उतनी शक्ति प्रकट होती है। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि उनमें शक्ति नहीं है, पूर्ण रूपेण पूरी शक्ति है, लेकिन उस कार्य को संपादित करने के लिए जितनी शक्ति की आवश्यकता है बस उतनी शक्ति प्रकट की जाती है। संसार में भी हम लिमिटेड शक्ति रखने वाले, हमें जब अपनी शक्ति का प्रयोग करना होता है तो हम क्या करते हैं? जितनी शक्ति चाहिए उतना ही तो प्रयोग करते हैं ना। चलिए मच्छर मारना है हमको, अब आपके कमरे में मच्छर आया तो मच्छर को मारने के लिए आपको कितनी शक्ति चाहिए? आप कहेंगे ये मर गया मच्छर। तो जगत में भी जितनी शक्ति की आवश्यकता है आप उतनी ही तो शक्ति का प्रयोग करते हैं। जहां पर जिस कार्य के लिए अवतार हुआ उस कार्य के लिए जितनी शक्ति की आवश्यकता बस उस अवतार में उतनी शक्ति प्रकट हो गई, बाकी छिपा ली गई। लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि उस अवतार में शक्ति कम है, शक्ति पूर्ण है, केवल जितनी आवश्यकता है उतना प्रकट किया जाता है और उसी आवश्यकता के अनुसार ही उस अवतार का नाम भी पड़ जाता है। छह प्रकार के अवतार माने जाते हैं, कुछ लोग चार प्रकार के अवतार कहते हैं। मैं डिटेल नहीं करूंगी, संक्षेप में आपको समझाऊंगी। वैभवा अवतार, प्राभवा अवतार, आवेशा अवतार, परावस्था अवतार।
ये चार प्रकार के अवतार हैं और ये चार प्रकार के अवतारों में ही सारे अवतार समाहित हैं, यानी जितने अवतार होते हैं आप इन्हीं चारों में मान सकते हैं। देखिए, हर अवतार में कुछ कुछ शक्ति प्रकट हो रही है, बाकी छिपा ली जा रही है, लेकिन परावस्था अवतार ऐसा अवतार है जिसमें सारी शक्तियां प्रकट कर दी जाती हैं। तो ये परावस्था अवतार जो है ये केवल तीन माना गया है। एक नृसिंह भगवान परावस्था अवतार हैं, एक श्री कृष्ण भगवान, एक राम भगवान, यानी पूर्ण अवतार जहां पर सारी शक्तियां प्रकट हैं। श्री कृष्ण स्वयं भगवान हैं और ये बाकी जितनी विभूतियां हैं, अवतार आदि, ये सब उनकी अंश का कला विलास रूप है। एते चांश कला पुंसः श्री कृष्ण भगवान स्वयं। भागवत वेदव्यास जी कह रहे हैं ये जितने अवतार हैं वो अंशी इन अवतारों को, ये अवतार क्या है, उस अंशी के स्वांश हैं, अपने अंश हैं। तो वो अंशी गोविंद अपने अंश को अपनी पूर्ण शक्ति प्रदान करते हैं। जो भी भगवत्ता है जिस अवतार की भी, वो भगवत्ता गोविंद से प्राप्त हो रही है। उस स्वांश की, उस अवतार की अपनी निज कोई शक्ति नहीं। अर्थात श्री कृष्ण से ही सारे अवतार हैं। श्री कृष्ण किसी के अवतार नहीं, इसलिए श्री कृष्ण को अवतारी कहते हैं। श्री कृष्ण अवतार में चार मुख्य बातें हुई। देखिए, जितने भी अवतार हैं सब अवतारों में साठ गुण होते हैं। एक कृष्ण अवतार है जिसमें चौंसठ, चौसठ गुण होते हैं। वो कौन कौन से? लीला माधुरी, प्रेम माधुरी, बंशी माधुरी, रूप माधुरी, ये चार चीजें विशेष हैं कृष्णावतार की। तो कृष्णा अवतार एक ऐसा अवतार है, इस अवतार में विशेष आकर्षण है।